नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव कलकत्ता गए हुए हैं। bihar के जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जहां जाना था वहां पर तेजस्वी यादव गए हैं। सभी मुख्यमंत्री वहां पर पहुंचे हुए हैं। जो है आज नमामि गंगे प्रोजेक्ट को लेकर प्रधानमंत्री के साथ तेजस्वी यादव की बैठक होनी है। वैसे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर खुद सशरीर शामिल होकर वहां पर बैठक करते, लेकिन उनकी मां का जो निधन हो गया है, हीराबेन, जो 100 साल की उम्र में उनका निधन हो गया और इस वजह से नरेंद्र मोदी जो है वो अहमदाबाद चले गए और वहाँ से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़ेंगे और तमाम जहाँ मुख्यमंत्री कलकत्ता में शामिल हैं वहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जुड़कर वहाँ पर Meeting करेंगे। ये जो लगातार जिस तरीके से नमामि गंगे प्रोजेक्ट को लेकर ये बात निकलकर सामने आ रही थी कि तेजस्वी यादव वहां जाएंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बैठक करेंगे, इसको लेकर bihar में काफ़ी सियासत भी हुआ है। एक तरफ जहां तमाम भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की अगर हम बात करें तो उन लोगों का कहना है कि bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार प्रधानमंत्री से नज़रें क्यों छिपा रहे हैं, क्यों वो मुलाकात करने के लिए या अमित शाह हों इनके पास क्यों मुलाकात करने के लिए नहीं जा रहे हैं। इस तरीके का सवाल जो है वो बीजेपी bihar ने उठाया, क्योंकि जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को वहां पर जाना था, इससे पहले अमित शाह के साथ जब Meeting होनी थी तो अमित शाह के Meeting में भी तेजस्वी यादव ही पहुंचे थे और वित्त मंत्री जो है विजय चौधरी पहुंचे थे। लेकिन इस बार जो Meeting हो रहा है नमामि गंगे को लेकर, तो इसको लेकर भी जो है भारतीय जनता पार्टी ने जो सवाल खड़े किए उसका लेकर उसका जवाब जो है आरजेडी की तरफ से दिया गया। यह भी कहा गया कि जब सुशील कुमार मोदी और डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद थे तो कई ऐसे बैठक में जो है वहां पर पहुंचे थे, लेकिन अब जिस तरीके से आज प्रधानमंत्री के साथ मुलाकात हो रही है, प्रधानमंत्री के साथ बैठक होना था, उस बैठक में तेजस्वी यादव क्यों जा रहे हैं, इस तरीके का सवाल जो है वो खड़ा होकर सामने आ रहा था। लेकिन तेजस्वी यादव जो है वो कल कलकत्ता निकल चुके थे। वो तस्वीरें हमने आप तक पहुंचाई थी किस तरीके से तेजस्वी यादव जो है वो patna एयरपोर्ट से निकलते हुए उन्होंने कहा कि हम कलकत्ता जा रहे हैं, वहाँ पर Meeting होनी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ। लेकिन यह कहा गया कि जिस तरीके से जो बैठक सशरीर शामिल होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करते, लेकिन उनकी मां हीराबेन के निधन हो जाने के बाद वो सीधे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से तमाम मुख्यमंत्रियों से जुड़ेंगे और कलकत्ता में तमाम मुख्यमंत्री मौजूद हैं और तस्वीरें जो है लगातार हम आपको अपडेट करेंगे कि किस तरीके से जो बैठक हुई है। लेकिन फिलहाल जो अपडेट्स है वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जहां पर जाना था वहां पर तेजस्वी यादव Meeting के लिए शामिल हुए हैं। News4Nation के साथ नमस्कार।